तो एक इनकी बड़ी पुरानी तस्बीह है जिसमें वो कहते हैं रब तू रहमान तू। अब अपने इमाम को ही कह दिया रब तू रहमान तू। फिर आगे कहते हैं अव्वल तू आखिर तू। अब ये सूरह इखलास में है कि भाई शुरू से आखिर तक ये अल्लाह की बात है, अल्लाह की सिफत है।
हम्म।
आपने कह दिया अपने इमाम को अव्वल तू आखिर तू। फिर आगे आपने कह दिया ज़ाहिर तू बातिन
ज़ाहिर तो बातिन तो।
तो आगा खानिज़्म के अंदर भी यही चीज़ मौजूद है और प्रेजेंट है और इनकी एक हिस्ट्री है कि किस तरह तो ये पहले हिंदुइज़्म से इस्लाम में आए और इनका फ़िलहाल अकीदा क्या है और ये किस तरह आगा खान को जो है ये अल्लाह मानते हैं।
हम्म।
और ये हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह कामयाबी दे साबित करने की, तो किस तरह से आगा खानी ऑन डेली बेसिस आगा खान की इबादत करते हैं, उसी से मदद मांगते हैं, उसी से दुआएं मांगते हैं, उसी को सजदा करते हैं।
बिल्कुल।
तो हम स्टार्ट करें, जैसे अगर इनका जो पहला जो होता है कि jamatkhana में जब ये जाते हैं तो ये सबसे पहले क्या कहते हैं? सबसे पहले अगर jamatkhana में एंट्री होते हैं ये कहते हैं है ज़िंदा, और अगर कोई होगा सुनने वाला वो कहेगा कायम पाया। अब ये क्या कह रहे हैं जब ये है ज़िंदा कहते हैं?
हम्म।
अब ये एक जगह कहते हैं कि भाई वो तो इमाम है, रिलीजियस, रिलीजियस लीडर है, he is just a man. तो एक मैन किस तरह हर वक्त हर जमात खानों में डिफरेंट कंट्रीज में प्रेजेंट हो सकता है? अब फिजिकली तो नहीं हो सकता, लेकिन ये कहते हैं भाई स्पिरिचुअली है, तो वो तो एक इंसान है, एक इंसान स्पिरिचुअली हर जगह कैसे रह सकता है?
नहीं हो सकता।
मतलब ये ज्वाइन करते हैं कि भाई हम कहते हैं कि खुदा जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला हर जगह मौजूद है
अपने इल्म के साथ अल्लाह ताला बिल्कुल हर जगह मौजूद है।
ठीक है ना?
जी जी बिल्कुल।
ये कहेंगे कि है जिंदा, कोई कहेगा कायम पाया, मतलब हमेशा रहने वाला। तो हमेशा रहने वाला तो आपको पता है कोई इंसान तो नहीं हो सकता। फिर जिस तरह मैंने कहा कि अगर आप किसी आगा खानी से कहें कि भाई आप जो है आगा खान से मांगते हैं, आगा खान से दुआएं मांगते हैं, तो वो कहेगा नहीं। तो इनका एक ginān है जो बहुत कॉमन है, वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन बहुत ही सिंपल जो ginān है जो हर आगा खानी को आता होगा, जो कहते हैं ए जी जे जे मांगू ते तू ही देवे, एवा एवा आवे।
जी जी बिल्कुल।
तो आप मुझे बताएं कि ए जी जे जे मांगू किसको कह रहे हैं? क्या ये अल्लाह सुब्हानहू तआला को मुखातिब कर रहे हैं? नहीं, आइए अपने इमाम को ही कह रहे हैं। तो, तो बहुत बड़ा ginān है, बहुत सारी चीजें आती हैं। तो एक जगह क्या कहेंगे कि नहीं हम नहीं मांगते अल्लाह के सिवा किसी से, लेकिन यहाँ पे हाथ जोड़ के बैठ के गा रहे होंगे ए जी जे जे मांगू ते तू ही देवे, एवा एवा लाड आवे।
हम्म। जी।
ठीक है, तो एक ये चीज हो गई। उसके अलावा अब इनकी तस्बीहात पे आ जाते हैं, जो इनकी तस्बीह है। तो एक इनकी बड़ी पुरानी तस्बीह है जिसमें वो कहते हैं रब तू रहमान तू। अब अपने इमाम को ही कह दिया रब तू रहमान तू। फिर आगे कहते हैं अव्वल तू आखिर तू। अब ये सूरह इखलास में है कि भाई शुरू से आखिर तक ये अल्लाह की बात है, अल्लाह की सिफत है।
हम्म।
आपने कह दिया अपने इमाम को अव्वल तू आखिर तू। फिर आगे आपने कह दिया ज़ाहिर तू बातिन।
ज़ाहिर तो बातिन तो।
अब मुझे बताओ आपने कुछ छोड़ा?
जो चीज़ें अल्लाह ताला के लिए हैं और ये सूरह इखलास पढ़ते हैं भी अपनी दुआ के अंदर लेकिन मानते नहीं।
हम्म।
ये सूरह इखलास में जो चीज़ें हैं वो आपने अपने इमाम के लिए कह दी। ठीक है? फिर आप और आगे चले जाएँ, तो आप इनकी दुआओं पे आ जाइए। एक और तस्बीह भी है इनकी, जिसमें ये कहते हैं या अली रब तू, रहमान तू, रहीम तू, करीम तू। और आपको पता है कि आगा खानियों का बिलीव है कि आज के वक़्त का जो अली है, मौला अली जो है वो आगा खान है।
वो आगा खान साहब हैं, बिल्कुल।
आगा खान साहब हैं, ठीक है? उस पर हम बात करेंगे वो किस तरह करते हैं। लेकिन देख लिया कि सारी चीज़ें उन्होंने कह दी जो अल्लाह को कहने की है, ये सब आगा खान है। रब तू, फिर रब कह दिया, रहमान कह दिया, रहीम कह दिया, करीम कह दिया, तो करीम तो उनका नाम भी है ख़ैर।
हम्म।
लेकिन जितनी भी चीज़ें हैं वो सब कह दी इन्होंने कि जो अल्लाह के लिए होती हैं। वो फिर ये कहेंगे हम शिर्क नहीं करते। फिर आप आगे जाएँ तो इनकी दुआओं के अंदर आप आ जाएँ। तो जब ये दुआ पढ़ते हैं उसके अंदर अ, ये सजदा करते हैं आगा खान साहब को। अब ये कहेंगे कि नहीं भई हम तो सजदा नहीं करते, हम तो अल्लाहुम्मा लका सुजूदी व ताती पे करते हैं। तो ये आपको बात बात पता ही होगी इसका आपको मेरे ख़्याल से डॉक्यूमेंट्री प्रूफ भी है कि ये पहले कभी होता नहीं था, ये बाद में ऐड किया था।
हम्म। जी जी जी, पहले ही होता था, पहले नूर अ, नूर मौलाना हाजिर मौजूद, नूर मौलाना हाजिर मौजूद लिज़िक्र सुजूद, जिनके नाम, जिनके जिक्र पे सुजूद वाजिब है।
जी, जी।
तो ये ना सिर्फ ये था बल्कि ये हुआ था कि जो अफ्रीका में जो दुआ की बुक्स पब्लिश की गई थी उनमें लिज़िक्र सुजूद वाला था कि भाई मौला की आगे जिक्र जिक्र पे सुजूद ये था।
हुँ।
और पाकिस्तान का जो दुआ का वेरिएंट था, चूंकि पाकिस्तान उस वक्त ज़ाहिर है काफ़ी एक अपबीट किस्म का you know इस्लाम का काफ़ी ज़ोर था और वो कादियानी इशू भी जो है बॉयल हो रहा था साइड में, ठीक है ना, बाद में मटेरियलाइज हुआ। लेकिन <coughs> करीम आगा खान साहब ने क्या करवाया कि पाकिस्तान में अल्लाहुम्मा लका सुजूदी वताती वाली दुआ पब्लिश का इंटरनेट तो था नहीं, तो सारी जगह जो डिस्कनेक्टेड थी आपस में सिवाय टॉप लीडरशिप के। तो उन्होंने एक जगह जो है ज़िक्र सुजूद वाली दुआ प्रमलगेट करवाई अफ्रीका में। दो गढ़ थे ना इनके उस ज़माने में, तो उस वक्त वो ईदी अमीन वाला वाक़या तो वहाँ नहीं था, तो ये सब पूरे अफ्रीका में ये लोग सब मौजूद थे और इंडिया उनका दूसरा बड़ा हब था।
जी, जी।
तो इंडिया पाकिस्तान में इन्होंने पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान दोनों में इन्होंने, क्योंकि वो कनेक्टेड मुल्क हैं आपस में, तो उन्होंने अल्लाहुम्मा लका सुजूदी वताती वाला ऐड करवाया। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
और उसके अलावा अगर आप इनसे पहले भी चले जाएँ, आका सुल्तान मोहम्मद शाह की अगर दुआ पे आप चले जाओ, अगर किसी ने सुनी हो तो उसके अंदर आपको तो सारे हिंदू भगवान तो मिल ही जाएँगे। उसके अलावा उसमें वो डायरेक्ट ही सुल्तान मोहम्मद शाह को सजदा करते थे और उनका उस टाइम पे कलमा भी अलग था। उनका कलमे में भी वो कहते थे अली सही अल्लाह। ये भी अगर आपको मिल मिल जाएगा अगर लोग रिसर्च करेंगे तो।
बिल्कुल।
तो डायरेक्टली ये चीज़ें होती थी, मगर इसके अलावा इन्होंने ये तो कर दिया अल्लाहुम्मा लका सुजूदी व ताती तो डाल दिया ले, लेकिन एक चीज़ भूल गए कि जैसे जब दुआ खत्म होती है तो फिर इनकी तस्बीह शुरू होती है। अब तस्बीह उन्होंने अभी तक गुजराती में रखी हुई है, जिस तरह इनके ginān गुजराती में है, गुजराती में है, कल दुआ भी थी, तो ये तस्बीह भी उन्होंने गुजराती में रखी हुई है।
हम्म।
तो जैसे इनकी दुआ खत्म होती है, तो ये फिर शुरू करते हैं।
और उसके अंदर भी वो सजदा करते हैं सीधा आगा खान को, जिसे तस्बीह नहीं बेनती कीशमा फुटिया शाह तेरे हुजूर में कबूल कर नूर मौलाना शाह करीम हुसैनी इमाम।
हम्म, हम्म,
तो एक उन्होंने दुआ पढ़ी, कुछ भी किया, फिर सजदा कर दिया इमाम को, यानी कहते हैं हर चीज़ इमाम के हुजूर में पेश कर दी। फिर उन्होंने नाम लेके आगा खान को सजदा किया, फिर वो दो बार और सजदा करते हैं। तो अगर आप कोई भी इमाम सजदा नहीं करता तो जी ये आपका प्रूफ है कि आप सजदा करते हैं डेली बेसिस पे आगा खान को, आगा खान का नाम लेकर।
हम्म।
ठीक है, ऐसे नहीं कि ऐसे ही कर दिया आपने, नाम लेके बाकायदा आप लोग सजदा करते हैं। रिफर करना, वापस रिकॉल करना दुआ में कि आप क्या करते हो।